हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे और आप लोगों के हाफ ईयरली एग्ज़ाम भी हो गए। तो अब आप लोग नए सिरे से और नई एनर्जी के साथ और बिल्कुल फर्दर स्टडी के लिए चार्ज्ड होंगे, ठीक है। तो अब लाइट वाला सेक्शन कंप्लीट हो गया है। तो अब क्लास टेंथ फिजिक्स में आपका नया टॉपिक शुरू होता है, जो नया चैप्टर है वो Electricity, ठीक है। तो Electricity जो टर्म है, इससे आप बहुत, इसको बहुत अच्छे से आप डेली रूटीन लाइफ में इसको आप समझ रहे हैं कि Electricity का क्या इम्पोर्टेंस है। बिना Electricity के पूरी लाइफ जो है बिल्कुल ठप हो जाएगी, जीवन एकदम रुक जाएगा। आज आप हमारी बात सुन पा रहे हैं, ये Electricity की वजह से ही है, ठीक है। मोबाइल की रिचार्जिंग हो या और भी टेलीविज़न देखना हो, कंप्यूटर, लैपटॉप, सब Electricity की वजह से ही पॉसिबल है। तो Electricity आप जान रहे हैं कि बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है, इसीलिए इसको स्टडी करने के लिए रखा गया है टॉपिक एनसीईआरटी में। तो इसमें हम लोग Electricity को फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से समझते हैं कि Electricity है क्या और इससे रिलेटेड टर्म्स बहुत सारे हैं, कॉन्सेप्ट क्या-क्या हैं, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि what is the meaning of Electricity. ये Electricity वर्ड ये डिराइव किया गया है ग्रीक वर्ड से। आपको पता है कि जितने भी ग्रेट डिस्कवरीज और इन्वेंशन हुए साइंस के स्पेशली, वह उसमें ग्रीस का जो है डोमिनेंस रहा है। तो इसीलिए ग्रीक वर्ड से इसको लिया गया, इलेक्-, इलेक्ट्रॉन वर्ड से Electricity को डिराइव किया। Electricity इंग्लिश वर्ड है और यह ग्रीक वर्ड से लिया गया, इलेक्ट्रॉन ग्रीक का वर्ड है, उससे इंग्लिश का वर्ड Electricity बना है, जिसका मतलब होता है चार्ज। ओके, अब देखिए चार्ज के बारे में लोअर क्लासेस से आप बहुत कुछ पढ़ चुके हैं। क्लास सिक्स से आप पढ़ना शुरू करते हैं, सिक्स में, सेवेंथ में, एट्थ में, नाइन्थ में तो बिल्कुल नहीं है, लेकिन एट्थ क्लास तक आप बहुत कुछ पढ़ लेते हैं चार्ज के बारे में, Electricity के बारे में एक बेसिक आइडिया होता है। तो यहाँ पे डिस्कवरी ऑफ चार्ज उसमें हम बहुत ज़्यादा नहीं डिटेल में डिस्कस करेंगे क्योंकि आपको थोड़ी आइडिया है भी। यहाँ केवल एक समरी फॉर्म में आपको बता देते हैं कि देखिए इसमें वन टू थ्री फोर चार साइंटिस्ट का नाम हमने लिखा है। इनको जानते हैं थेल्स, थेल्स ऑफ मिलेटस। इनको जो ग्रीक के सेवन वाइज पर्सनालिटीज़ थी उनमें एक इनका ये भी थे थेल्स ऑफ मिलेटस। और 600 बीसी में जो हिस्ट्री में रिकॉर्डेड है कि इन्होंने पहली बार Electricity जो टर्म है उससे इनका सामना हुआ, ऑब्जर्व किया इन्होंने, और एम्बर से जो है इनको अट्रैक्शन फील हुआ For certain bits of straw पे इनका इन, इन्होंने ऑब्जर्वेशन किया। हालाँकि ये भी माना जाता है कि इनसे बहुत पहले और पहले अर्ली मैन एज में जब ह्यूमन सिविलाइजेशन डेवलप हो रही थी तो उसमें कुछ ऐसे दो ऑब्जेक्ट्स मिले थे इंसान को कि जो आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट या रिपेल करते थे, ठीक है। लेकिन जो रिकॉर्डेड हिस्ट्री में है उसमें थेल्स ऑफ मिलेटस का नाम आता है, जिन्होंने पहली बार ऑब्जर्व किया कि अट्रैक्शन हो रहा है किसी एक ऑब्जेक्ट का दूसरे ऑब्जेक्ट के लिए। तो वह एम्बर था जो उसको जब रब किया गया तो आ, कुछ स्ट्रॉ के टुकड़े से उसका अट्रैक्शन हुआ। तो ये माना गया इनके थेल्स ऑफ मिलेटस के बाद से कि केवल एम्बर ही जो है वह अट्रैक्शन या उसके अंदर ही चार्ज है और कहीं चार्ज दुनिया में नहीं है। तो अब सोचिए कितना लंबा टाइम बीत गया। विलियम गिलबर्ट ने बताया 1540 से 603 एडी में ही थे विलियम गिलबर्ट कि एम्बर के अलावा भी दूसरे बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स हैं, मैटर हैं जिनमें चार्ज है। ये बताने वाले थे विलियम गिलबर्ट। इसके बाद चार्ल्स फ्रैंकोइस डूफे ये बताए कि ये जो चार्ज होता है यह दो तरह का होता है। फ्रेंच साइंटिस्ट थे, इन्होंने बताया कि दो तरह के चार्ज होते हैं। लेकिन बेंजामिन फ्रैंकलिन ने, इनका भी काफ़ी स्टडी था चार्ज के ऊपर किया था, तो इन्होंने नाम दे दिया positive charge and negative charge. तो यह जो नाम आप जो हम लोग अभी तक यूज करते हैं पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज, यह बेंजामिन फ्रैंकलिन की वजह से है। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने दिया था पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज। ये नामकरण एक तरह से आप कह सकते हैं बेंजामिन फ्रैंकलिन का था, ठीक है। उन्होंने एक तरह का आप पढ़े होंगे किसको, जब ग्लास रॉड को सिल्क सिरप किया गया तो उसमें जो है अट्रैक्शन हुआ, तो उसमें माना गया कि ग्लास के ऊपर पॉजिटिव है और सिल्क के ऊपर नेगेटिव है। तो ये बेंजामिन फ्रैंकलिन ने बताया था पहली बार कि दो जो चार्ज, इन्होंने तो बताया दो तरह के चार्ज हैं, लेकिन उसका पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज बताने वाले ये बेंजामिन फ्रैंकलिन हैं। इन्होंने और भी बहुत सारा स्टडी किया था, आप पढ़े होंगे अपने लोअर क्लासेस में। तो अब ये तो था कि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। अब इसके बाद ये जानना ज़रूरी है क्योंकि पूरी स्टडी आपकी चार्ज के इर्द गिर्द घूमेगी। पूरी Electricity में जो कुछ भी आप पढ़ते हैं सब चार्ज के ऊपर ही है। और आगे ये क्लास टेंथ ही नहीं, आगे भी अगर आप हायर क्लासेस तक ट्वेल्थ के बाद तक जो आप पढ़ेंगे Electricity में, सब पूरी कहानी जो है चार्ज के ही चारों तरफ घूमेगी। तो यहाँ ये जानना जरूरी है कि व्हाट इज चार्ज, ठीक। तो चार्ज का मतलब जब भी बोला जाएगा तो आप समझेंगे इलेक्ट्रिक चार्ज, ठीक, इलेक्ट्रिक चार्ज। तो इलेक्ट्रिक चार्ज क्या है, इसको आप उस तरह से समझ सकते हैं कि जैसे आप बहुत थके हुए हैं, स्कूल से आप गए जो है थक करके, और आपको कोई ऐसा टास्क दे दिया गया जो बहुत ही, जिसमें फिजिकल वर्क की ज़रूरत है, तो आप क्या बोलते हैं कि अभी हम पूरी तरह से डिस्चार्ज हो गए हैं, अभी अच्छे से हमको खा पी लेने दीजिए, उसके बाद जो है हम जब चार्ज्ड हो जाएंगे या रिचार्ज हो जाएंगे तब हम ये काम कर पाएंगे, क्योंकि इसके लिए बहुत मेहनत की ज़रूरत है, बहुत ताकत चाहिए। तो इसका मतलब आपके दिमाग में क्या आ गया, जब आप बोलेंगे कि डिस्चार्ज हो गए तो इसका मतलब एनर्जी आपके पास नहीं है उस समय। आप मोबाइल रिचार्ज कराते हैं, सब कुछ सारा सिस्टम है, लेकिन उसमें ऐसा वाइटल फोर्स नहीं है जिससे बात हो सके, ठीक है, क्योंकि वह फैसिलिटी स्टॉप कर दी गई चार्ज ख़त्म होते ही। बैटरी डिस्चार्ज हो जाती है, यानी अब जो उसके एनर्जी की रिक्वायरमेंट है वह पूरी नहीं हो सकती। जब आप बैटरी को चार्ज कर देते हैं तो फिर से वो एनर्जी मिल सकती है। तो इसका मतलब यह आइडिया तो समझ में आता है कि चार्ज कुछ कुछ एनर्जी के सिनोनिम जैसा है, एनर्जी से इसका रिलेशन है, ठीक है। लेकिन इलेक्ट्रिक चार्ज पर्टिकुलरली क्या है, तो ये समझ लीजिए कि इलेक्ट्रिक चार्ज फंडामेंटल प्रॉपर्टी है। फंडामेंटल प्रॉपर्टी बहुत सारी होती हैं, आप पढ़ें आपको आइडिया भी है। मास फंडामेंटल प्रॉपर्टी है, अगर मैटर है तो मास है, मास नहीं तो मैटर नहीं, ठीक है, क्योंकि ऐसा हम कोई मैटर एग्जिस्ट नहीं करा सकते या इमेजिन नहीं कर सकते जिसका मास जीरो हो, क्योंकि मैटर है तो कुछ ना कुछ मास होना चाहिए, कम हो अधिक हो that is another thing, but mass होना ही चाहिए। तो उसी तरह से इसको हम कह सकते हैं कि electric charge is the fundamental property. अब देखिए फंडामेंटल वर्ड जो है इसका मतलब क्या होता है, इसको थोड़ा सा समझते चलिए। ये थ्योरी का पार्ट है, fundamental property of matter like mass. तो यहाँ पे मैटर लाइक मास, मास क्यों यहाँ बोला गया, इसलिए बोला गया मास क्योंकि मास भी एक फंडामेंटल प्रॉपर्टी है। तो ये जो फंडामेंटल वर्ड जो है ना, इसको इसको समझते चलिए कि इसका क्या मतलब होता है। इसका मतलब जब फंडामेंटल लिख दिया गया तो ये नेचुरल है, ये नेचर ने दिया गया है, नेचर ने दिया है, ये नेचर से गिफ्टेड है कि उसके अंदर ये प्रॉपर्टी होगी।
ये कहीं फैक्ट्री मेड नहीं है। अगर मैटर एग्जिस्ट कर रहा है तो उसमें मास होगा और चार्ज भी होगा, ठीक है। अब इसके कुछ एक्सेप्शन भी होते हैं, क्योंकि आप जब आगे पढ़ेंगे तो जैसे सब एटॉमिक पार्टिकल है, न्यूट्रॉन है, तो न्यूट्रॉन में कोई चार्ज नहीं है, तो उसमें मैटर है, मास है, लेकिन चार्ज नहीं है। लेकिन जहाँ भी चार्ज है वह उसका फंडामेंटल प्रॉपर्टी है, ठीक है। ये फ-, ये प्रॉपर्टी नेचर ने दिया है, इसीलिए इसको हम बोलते हैं फंडामेंटल प्रॉपर्टी। तो यह जैसे मास है फंडामेंटल प्रॉपर्टी, उसी तरह की ये भी प्रॉपर्टी है। अब चार्ज की अपनी भी कुछ प्रॉपर्टी होती है। चार्ज तो ठीक है कि नेचर की एक मैटर की प्रॉपर्टी है, given by the nature, that is why it is known as fundamental property. But charge की अपनी प्रॉपर्टी है, इसको जानना जरूरी है क्योंकि यहीं से कहानी शुरू होगी और आपकी जो इस चैप्टर की गाड़ी है उसके बाद ही चलना शुरू होगी कि चार्ज की क्या प्रॉपर्टी है। तो ऐसे तो बहुत सारी प्रॉपर्टी है जिनको हम लोग, आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे फर्दर स्टडी में कर जानते जाएंगे, लेकिन कुछ प्रॉपर्टी यहाँ हम डिस्कस करना चाहेंगे। जैसे पहली प्रॉपर्टी है कंजर्व्ड, कंजर्व्ड। दूसरा, दूसरा प्रॉपर्टी है, अ, एक्सर्ट फोर्स, एक्सर्ट फोर्स किस पर फोर्स लगाएगा? On another charge, on another charge in its, in its surrounding, in its surrounding, ठीक है। तीसरा क्या है प्रॉपर्टी? फ्लो। इसके अलावा भी बहुत सारी प्रॉपर्टी की लिस्ट बहुत लंबी चौड़ी है, लेकिन यहाँ इतने से हमारा काम चल जाएगा। कंजर्व्ड का मतलब आप जानते हैं कि neither can be created nor destroyed, ठीक है। तो जो भी चार्ज है with the evolution of the universe, वह चार्ज फिक्स हो गया, उसको ना आप क्रिएट कर सकते हैं और ना डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, क्योंकि वह नेचर की, नेचर ने दिया है। तो नेचुरल चीज़ को हम लोग वहाँ पे उससे अलग नहीं कर सकते कि चलो चार्ज वहाँ से डिस्ट्रॉय हो गया, इसीलिए इसको बोलते हैं चार्ज कंजर्व्ड है। जितना एक बार यूनिवर्स में आ गया चार्ज उतना एग्जिस्ट कर रहा है फॉर एवर, जब तक यूनिवर्स चलता रहेगा, ठीक है। दूसरी प्रॉपर्टी है a charge can exert force on another charge in its surrounding. और एक चार्ज भी हो सकता है, और एक चार्ज जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई चार्ज है, और इसके सराउंडिंग में यहाँ, यहाँ, यहाँ ऐसे बहुत सारे चार्ज हैं। तो इन, यह चार्ज इन सारे चार्ज के ऊपर फोर्स अप्लाई कर रहा है, ठीक है, exert force on another charge in its surrounding. अब ये चार्ज अकेला इन सब के ऊपर फोर्स अप्लाई कर रहा है, इसका मतलब ये भी चार्ज है तो इनके अंदर भी तो यही प्रॉपर्टी होगी, ये भी इसके ऊपर फोर्स। अब ये वाला चार्ज इसके ऊपर फोर्स अप्लाई कर रहा है और इसके ऊपर भी फोर्स अप्लाई करेगा और इसके ऊपर भी फोर्स अप्लाई करेगा और इसके ऊपर भी फोर्स अप्लाई करेगा, इसके ऊपर भी फोर्स अप्लाई करेगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ बड़ा हम स्फीयर दिखा दिए, बड़ा सर्कल बना दिए तो यही करेगा, सब करेंगे, सब एक दूसरे के ऊपर फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। ये, यह चार्ज की अपनी प्रॉपर्टी है। और तीसरी प्रॉपर्टी है फ्लो। तो यहाँ जो सिलेबस में है हमारा, हमारा मेन फोकस होगा चार्ज के फ्लो करने से, इस प्रॉपर्टी के ऊपर हमारा पूरा डिस्कशन होगा, ठीक है। हम इस पे कंजर्व, कंजर्व्ड और फोर्स पे ज़्यादा नहीं करेंगे, इसको हम आप ट्वेल्थ क्लास में पढ़ेंगे कि कितना अमाउंट होगा, उसको कैलकुलेट कैसे करेंगे, कूलम्ब लॉ से कैलकुलेट करते हैं। आपको नाइन्थ क्लास में याद होगा ग्रेविटेशनल फोर्स जो कैलकुलेट करते थे, F is equal to capital G M one M two upon R square, ये ध्यान है ना, F is equal to capital G M one M two upon R square. R is the distance between M one and M two and G is gravitational constant. तो उसी तरह से दो चार्ज के बीच में जो फोर्स अप्लाई होता है वो होता है F is equal to K Q one Q two upon R square. K constant है और क्यू वन क्यू टू दो चार्ज हैं और separated by a distance R. तो R is the distance between a charge Q one and another charge Q two. So this will be the force acting between two charges, F is equal to K Q one Q two upon R square, ठीक है। यहाँ से तो ये, ये हमारे इसमें नहीं पढ़ना है इसको, ये आप जब ऊपर जाएँगे ट्वेल्थ क्लास में तब पढ़ेंगे। यहाँ के हमारा मेन फोकस होगा Electricity. और Electricity में देखिए, जब आपको पता है कि चार्ज कैन फ्लो, तो इसका मतलब ये भी है कि चार्ज, अ, में, अ, बी एट रेस्ट, वो चार्ज जो है रेस्ट पे भी हो सकता है और फ्लो भी कर सकता है, इसका मतलब ये भी है, ठीक है। तो अगर जब चार्ज रेस्ट पे होता है और चार्ज जब रेस्ट पे है या एक जगह से दूसरे जगह जाके रुक गया, जैसे रब करते हैं एक मटेरियल को दूसरे मटेरियल से, तो उसमें चार्ज क्या होता है, चार्ज का ट्रांसफ़र होता है और चार्ज गया वहाँ जाके रुक गया, ठीक है। जैसे आपके एक पॉकेट में पैसा था, आपने दूसरे पॉकेट में रख दिया तो आप ट्रांसफ़र कर दिए, लेकिन कंटिन्यू फ्लो नहीं कर रहा है।
वहाँ। तो इसीलिए जो Electricity में यहाँ दो पार्ट हो जाते हैं। पहला है इलेक्ट्रोस्टैट्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, और सेकेंड पार्ट है इलेक्ट्रोडायनेमिक्स नहीं, उसको हम बोलते हैं करंट Electricity, करंट Electricity. अब देखिए इलेक्ट-, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का मतलब कि the branch of the physics that deals with the study of, study about the charges when they are at rest. जब चार्ज रेस्ट पर है तब उसमें जो जो टर्मिनोलॉजी और जो जो फिनोमिना होंगे उनको जो हम स्टडी करते हैं वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में।